हे काईज, वेलकम टू माई विमला दिवी योट्यूब चैनल, आज हम आपको बताने वाले है ज़ाडू से जुड़े इन कुछ नियोमों को जो आपके लिए जानना जरूरी है किस समय हमें ज़ाडू घर में लगाना चाहिए और किस समय हमें ज़ाडू नहीं लगाना चाहिए ज़ाडू लगाने के बाद हमें इस ज़ाडू को कहां पर रखना चाहिए जी हाँ सबसे पहले हम बताने वाले हैं कि जाड़ो हमें घर में किस समय लगाना चाहिए सुबह जब अंधेरा रहता है तब हमें घर में जाड़ो नहीं लगाना चाहिए हलकी जब सुबह हो जाती है हलका चानना हो जाता है तब से लेकर के हम जाडू लगा सकते हैं अपने घर में और सुभेत से लेकर सामके चार बजे तक हम अपने घर को साफ कर लेना चाहिए साफ करना हमें जरूरी है हर रोज हमें जाडू से बाहर कुड़ा निकालना जरूरी है और सामके चार बजे तक ये हमें काम कर लेना चाहिए सामके चार बजे के बाद हमें घर में जाडू से कुड़ा बाहर नहीं निकालना चाहिए अन्यता हमें करना पड़ सकता है दरिदता का सामना इसके बाद जान लेते हैं कि जाडू घर में लगाने के बाद हमें किस दिसा में इसे रखना चाहिए घर की जाडू को लक्स्मी स्वर्वपा कहा जाता है या फिर लक्स्मी के समान ही इसे माना जाता है इसे उत्तर दिसा में हमें जाडू लगाने के बाद रखना चाहिए और रातरी के समय हमें कभी भी घर से कुड़ा बाहर नहीं करना चाहिए अगर जाडू लगाना रातरी में आवश्चक है तो उस कूरे को घर में ही रख ले, बाहर ना निकाले, बाहर ना फैके जारू को हमें कभी भी पैर नहीं लगाना चाहिए अगर हमारा गलती से पैर लग जाता है तो हमें उसे माफी माणना चाहिए जो आपकी घर में जारू है वो आपकी तूटी फूटी ना हो बलकि साफ उत्री और अच्छी मजबूत होनी चाहिए यह थे कुछ जारू से जुड़े हुए नियम इनका पालन अवश्य करें यह आपके लिए जानना चुरूए ऐसी ही जानकारी के लिए प्लीजिस चैनल को स सब्सक्राइब करें कमेंट करें सेयर करें थेंक्स पर वोचिंग इस वीडियो